Hello students, welcome to my channel Library Techno मैं आज आपको यह बताती हूँ कि Magazine and General General और Magazine जो होते हैं उनकी Entry किस में होती है? देखे एक तो Books होती है Books की Entry होती है Assession Register में है ना? और Journal और Magazine उनकी Entry Assession Register में नहीं होती है और उनकी Entry होती है यह आप देख रहे है Priority Record Register है ना? इस नाम से जो रिस्टर हाता है इसके अंदर Journal and Magazine इनकी Entry होती है तो यह रिस्टर है Priority Record Register अब इसमें जो है हम वैसे तो इसमें यह देख रहे हैं आप Alphabetical भी होता है इस तरह से है ना? तो Alphabetical भी हम Entry कर सकते है Alphabetical Entry It means Index जो हमको बनानी होती है वो इस तरह से भी बना सकते हैं जैसे यह देखिए मैंने बना रखी है इसमें Index यह आप देख रहे होंगे यह देखिए General के नाम है और यह जो है Seagal Number है और General के नाम और यह है Page Number पास नमबर भी मिलेगा 01 पे मिलेगा इस तरह से यह General है हमारे पास यह General की Entry यानि यह General के Index है अब हम यह देखिएंगे कि General of Management Research वो 01 में है Page Number 01 में यह देखिए General of Management Research Page Number है इसका 1 ठीक है अब तो इसमें जो Entries होती है वो किस तरह से होती है इसमें आप यह देख रहे हैं यह Publisher दे रखा है इसमें यानि पहले तो सबसे पहले General का नाम और प्रियोडिकली का मतलब हो गया कि यह कौन सा General है जैसे Monthly, Quarterly, Halfly तीन General होते हैं तो यह कौन सा है फिर यह Publisher के आया है इसका पूरा Address, Vendor कहां से यह आया हुआ है इसकी Site वगएरा Phone Number सभी इसमें Include होते हैं इसके बाद हैं इसमें Entries यानि इसमें जी Heading आप देख रहे होंगे Date, Month, Year, Volume, Number Date of Receipt और Librarian के Sign तो आप यह देख रहे हैं कि कौन सी Date में यह Journal हमको मिला है यह हमको मिला है 3.1.2015 में April का है Journal 2015 इसका Year हो गया Volume हो गया 6 और Number हो गया 1 और 3.1.2015 में ही हमने Receive करा है इसको यानि इसमें ही हमको मिला है यह Journal और Sign हो गए Librarian के इस तरह से यह Journal के Entry जो होती है वो इस तरह से होती है ठीक है आप समझ रहे है अगर इसमें आपको कुछ नहीं समझ में आ रहा है तो अप यह पूछ लीजेगा इसमें जर्नल के Entry किस तरह मेंशन करनी है तो इसमें जो है Journal में जो यह लिखा रहता है यह साइट में भी लिखा रहता है और अंदर भी लिखा रहता है फिर मैं आपको इसके आगे फिर बताऊंगी कि मैगजीन की एंट्री कैसे होती है और जैनल भी मैं आपको दिखाऊंगी कि इसमें जैनल में भी किस तरह से एंट्री होती है तो आप मेरे चैनल पर देख लीज तेगर थेंक यू